तो हाँ भाई, करें शुरू। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमारे पास इस साल का सबसे महँगा फोन है, यह है iPhone 15 Pro Max। और इतना पैसा लेने के बाद भी ऐसे नहीं है फोन इजीली अवेलेबल हो। काफी शॉप वाले भाई एक्स्ट्रा चार्ज ले रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं एप्पल केयर लो जब भी हम आपको फोन देंगे, प्री बुक करने के बाद भी। तो भाई काफी फ्रॉड चल रहा है, तो इससे बचकर रहना। अगर आपकी तुरंत रिक्वायरमेंट नहीं है, आप भाई इन्फ्लुएंसर नहीं हो, तो मेरे हिसाब से थोड़ा वेट करो, उसके बाद बाय कर लेना, एक्स्ट्रा चार्ज क्यों ही देना। तो यहाँ पर ये हमारे पास नेचुरल titanium कलर और हम आज इसे कंपेयर करने वाले हैं iPhone 14 Pro Max से, जिसको मैंने पिछले एक साल आराम से यूज करा है। अब यहाँ पर भाई प्राइस जो है वो डेफिनेटली इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा है। बाहर भी इन्होंने करीब करीब सौ डॉलर बढ़ाए हैं, लेकिन इंडिया के अंदर पूरे बीस हजार रुपए बढ़े हैं। जो 14 Pro Max है इसका प्राइस है एक लाख चालीस हजार एंड 15 Pro Max का एक लाख साठ हजार रुपए प्राइस है। तो पहले तो पड़ोसी के भाई प्लॉट लगते थे, अब तो लगता है पूरे खानदान के प्लॉट बेचने पड़ेंगे जब इसे अफोर्ड कर पाएंगे।
अबे साले।
हालांकि इन्होंने यहाँ पर two fifty six G B variant कर दिया, पहले वन ट्वेंटी एट जी बी हुआ करता था, बट इसके बाद भी इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा प्राइस है iPhone 15 Pro series का। अब लास्ट वीडियो के अंदर एक कमेंट था कि भाई प्रो सीरीज इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चर नहीं हो रही, इस वजह से उसका प्राइस ज्यादा है और इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ चुकी है। तो भाई इंडिया के अंदर जल्दी होने वाली है, इस साल के एंड तक होनी स्टार्ट हो जाएगी, तब देखते हैं कितने प्राइस कम कर लेंगे। खैर यहाँ पर हम इतनी महंगी वीडियो लाए हैं, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे और टू the detail लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर देना और वीडियो लाइक किए बगैर मत जाना। भाई पूरा पड़ोसी बिक गया हमारा इस फोन के चक्कर में।
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये?
तो सबसे पहले Unboxing एक्सपीरियंस बताऊं तो भाई सिमिलर ही है जैसे 14 Pro Max का था, बट इस बार बॉक्स के अंदर एक चीज अलग है। फाइनली यहाँ पर Type-C Cable देखने के लिए मिलती है जो कि ब्रेडेड है। पहले ये नॉर्मल केबल लाते थे जो कि चटक जाती थी, लेकिन ये ब्रेडेड केबल खराब नहीं होगी। हालांकि मेरे को इसकी जो थिकनेस है वो अभी भी काफी कम लगी है और लेंथ यहाँ पर ठीक मिल जाती है इसकी। अब इसके अलावा भाई फोन जैसे मैंने पहली बार हाथ में लिया, लिटरली मैं 14 Pro Max user हूँ और 15 Pro Max को हाथ में लेते मेरे को एक चीज तो डिफरेंट फील हुई, वो है इसका वेट। यहाँ पर इसका 14 Pro Max के कंपेरिजन में वेट डेफिनेटली काफी कम है और इसके अलावा फोन पतला भी फील होता है। यहाँ पर डेफिनेटली फोन पतला है और साइड का फ्रेम इन्होंने titanium कर दिया है, पहले स्टेनलेस स्टील मिलता था। अब यहाँ पर titanium का फायदा क्या है, जो मेरे पास कलर है ये नेचुरल titanium है और मेरे नेचुरल कलर लेने के पीछे दो रीजन थे। एक तो इस साल कोई खास कलर आया नहीं और दूसरा भाई हर बार इनका ना एक स्टार कलर होता है, जैसे कि पहले पर्पल था, अभी इनका नेचुरल titanium है, तो इस वजह से मैंने नेचुरल titanium कलर लिया। अब रेंडर्स में ये लग रहा था भाई कि ये गोल्ड कलर होगा, लेकिन जब मैंने रियलिटी में देखा है तो ये गोल्ड और ग्रे का मिक्सचर है। कभी कभी गोल्ड कलर लगता है, कभी कभी ग्रे लगता है, बट ऐसे नहीं है कि कोई एक कलर ही ये लगता हो। इसके अलावा titanium के फायदे बता देता हूँ। स्टेनलेस स्टील जो ये पर्पल वाला है ना, इस पे से भाई साइड फ्रेम से कलर काफी छूट चुका है और स्टार्टिंग में छूट गया था जब मैंने ये फोन रिव्यू करा था, और अभी तो बुरे ही हाल है। बट यहाँ पर titanium की एडवांटेज ये है, एक तो इस पे यहाँ पर मैट फिनिश मिलती है जिससे फिंगरप्रिंट ना के बराबर लगते हैं और लगते भी हैं तो उससे फर्क नहीं पड़ता, मतलब आपको बार बार साफ करने की जरूरत नहीं है। और दूसरा पॉइंट आता है डेफिनेटली भाई यहाँ पर स्क्रैच लगेगी तो कलर छूटने के चांसेस काफी कम है। और ये जो मेरे पास कलर है वैसे भी नेचुरल titanium कलर है, तो अगर इसे आप डीप कट भी मारोगे तो भी यहाँ से कलर नहीं छूटने वाला। बाकी भाई titanium की एक प्लस पॉइंट ये है कि स्टेनलेस स्टील के कंपैरिजन में ज्यादा ड्यूरेबल है और लाइट वेट भी है, और इसी वजह से इस फोन का वेट कम हुआ है। बाकी थिकनेस कम है भाई, फोन अलग ही हाथ में फील हो रहा है और साइड का फ्रेम हल्का सा इन्होंने कर्व कर दिया है, जिसकी वजह से पहले जैसे चुभता था ना फोन, अब इसकी ग्रिप काफी अच्छी बनी है और, और ज्यादा प्रीमियम फील हो रहा है। अब कितना ड्यूरेबल है ये तो फोन को फेंक कर ही पता लगेगा। हालांकि भाई खर्चा काफी आएगा, बट अगर आप इस वीडियो पर दस हजार लाइक कंप्लीट कर दोगे ना तो एक बार को हम सोच लेंगे। सोचना क्या है, दस हजार लाइक कर दोगे तो हम इसे फेंक के दिखा देंगे आपको।
दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए।
बाकी थोड़े से और डिफरेंस बता देता हूँ आपको लुक में क्या मिलने वाले हैं। जो कैमरा मॉड्यूल है इसका साइज सेम है, बम्प सेम है, लेकिन कैमरा के साइड साइड में जो रिंग होती है ना यहाँ तीनों पे, उनकी जो चौड़ाई है वो हल्की सी बढ़ा दिया, बस यही डिफरेंस है। और इसके अलावा फिजिकल चेंज एक और जो आता है, पहले Alert Slider मिलता था, अभी मिलता है Action Button. अब Alert Slider का फायदा ये होता था जब भी हम फोन को साइलेंट करते थे तो पता लग जाता था साइड से कि भाई रेड है यानी कि साइलेंट है। बट अब इन्होंने Action Button डाल दिया है तो भाई साइड से तो देख नहीं सकते, तो अब इन्होंने फ्रंट पे Display पे ना एक साइलेंट का आइकन डाल दिया है। अगर आपका फोन साइलेंट है तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी Action Button को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो कि किस ऐप के साथ आपको इसे यूज करना है, और, और लॉन्ग होल्ड करने के बाद वो ऐप काफी तेजी से खुल भी जाती है। बाकी इसका यूज केस ये भी है, जब आप अंडर वाटर फोटोज क्लिक करते हो या वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो वहां पर टच काम नहीं करती, तो वहां पर आप इस बटन को यूज कर सकते हो। तो एक तरीके से इसे मैं कैमरा बटन भी बोल रहा हूँ, बट देखने वाली बात यह है कि 14 प्रो मैक्स या कोई भी आईफोन की सीरीज जिसको आप पानी में लेकर फोटो वोटो क्लिक करते हो तो Action Button की जगह ना वहां पर वॉल्यूम रोकर्स का भी यूज लिया जाता था। तो एक तरीके से Action Button का ना जबरदस्ती का यूज है। बाकी Action Button की इंप्लीमेंटेशन आपको कैसी लगी वो मुझे जरूर बताना, आपको Alert Slider पसंद है या Action Button. बाकी हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाकी यहाँ पर साइड का फ्रेम तो इन्होंने चेंज करा है, बैक में अभी भी कस्टम कॉर्निंग ग्लास और फ्रंट में मिलती है सिरेमिक शील्ड, और डेफिनेटली फोन को पकड़ोगे तो पतला फील होता है, बट पतले की वजह से यहाँ पर मैं आपको बता दूं एक डिसएडवांटेज भी है। यहाँ पर दोनों के अंदर स्टीरियो Speakers हैं, साउंड सुनी मेरे को अच्छा खासा डिफरेंस ये फील हुआ कि पहले ना आपको फोन में एरिया ज्यादा मिलता था क्योंकि फोन मोटा था, बट अभी एरिया कम है, जिसकी वजह से जो फोन के Speakers की लाउडनेस है वो हल्की सी कम हो गई है। और ये नोटिसेबल डिफरेंस है जब आप दोनों फोन के बीच में सुनने वाले हो साउंड। और पहले क्या था कि एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा के स्पीकर से ही बेहतर थे 14 प्रो मैक्स के स्पीकर, पर मुझे अब ऐसा लग रहा है कि एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा के आसपास ही हो गए इसके Speakers, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है 15 प्रो मैक्स का। बाकी यहाँ पर जैसे मैंने बताया सिरेमिक शील्ड की प्रोटेक्शन है, तो भाई अगर आप विदाउट स्क्रीन गार्ड फोन चलाने की सोच रहे हो तो मत चलाना, बहुत जल्दी स्क्रैच लगती है इस पे। तो इसके लिए एक बहुत बढ़िया सोल्यूशन है, मैं भाई टोटम के स्क्रीन गार्ड यूज करता हूं पर्सनली। मतलब प्रो मैक्स के साथ सीन है, अगर आप केस के साथ भी स्क्रीन गार्ड यूज करते हो ना तो बहुत जल्दी चटक जाते हैं, लेकिन इसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। एक तो क्वालिटी बिल्कुल नहीं मरती, टच रेस्पॉन्स बहुत ही प्यारा आता है, ऐसा लगता ही नहीं जैसे स्क्रीन गार्ड लगाया हो, क्वालिटी बहुत अच्छी है और ये इजी टू अप्लाई है। बाकी टोटम ने अभी three D hammer proof screen protector launch करे, मतलब अपने फोन की Display पे लगाकर उस पर हथौड़े बजाओगे ना जब भी नहीं टूटने वाला, ना ही Display टूटेगी ना ही Screen Protector. बाकी हम इसकी भी टेस्टिंग करने वाले हैं, जिसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना। मैं अपने आईफोन पे इसे लगा के हथौड़े बजाने वाला हूं, देखते हैं कितना ड्यूरेबल है ये। बाकी अगर आप बाय करने की सोच रहे हो तो मेरे दिए गए लिंक से बाय कर लेना, आपको 15% का ऑफ मिलेगा। वैसे ये वाला पार्ट स्पॉन्सर नहीं था, जो मेरे को अच्छा लगा मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब चलते हैं यहाँ पर Display पे। तो दोनों के पास super retina XDR OLED panel है 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ, और दोनों की स्मूथनेस अभी भी मैं कहूंगा काफी अच्छी है। ऐप ओपनिंग क्लोजिंग भी बहुत बढ़िया है, यहाँ पर 120 हर्ट्ज का पैनल डेफिनेटली बहुत अच्छा वर्क करता है। बाकी दोनों की Display क्लोज टू 2K मिलती है एंड यहाँ पर दोनों के अंदर ही आप H D R और डॉल्बी विजन कंटेंट स्ट्रीम कर सकते हो। और दोनों की Display के बारे में जैसे एप्पल ने बोला था ना कि भाई सिमिलर ही है, तो यहाँ पर हमें कोई भी डिफरेंस नहीं मिला। इंडोर चलाते पीक ब्राइटनेस सिमिलर है, आउटडोर विजिबिलिटी दोनों की ऑलमोस्ट सेम है, बस फर्क यही है एप्पल की परंपरा है, लाइक नया फोन आता है तो पुराना फोन जल्दी ब्राइटनेस ड्रॉप करने लगता है, तो वही है 14 प्रो मैक्स थोड़ा जल्दी ब्राइटनेस ड्रॉप कर लेता है 15 के कंपैरिजन में। बाकी यहाँ पर मेरे को कोई फर्क नहीं मिला, दोनों की कलर कैलिब्रेशन सेम है, HDR content stream करते हुए दोनों में मेरे को कोई भी फर्क नहीं मिला है। तो यहाँ पर दोनों की Display सेम है बिल्कुल, बट एप्पल ने एक चीज बोली थी कि हमने बेजल और चिन थोड़े से कम करे हैं, तो वो डिफरेंस है भाई। जब आप बिल्कुल साइड बाय साइड रख के देखोगे ना तो आपको थोड़ा बहुत नोटिसेबल डिफरेंस फील हो जाएगा, जिसकी वजह से जो फोन का साइज है वो भी हल्का सा कम है और ये अच्छा खासा नोटिसेबल डिफरेंस है जब आप दोनों फोन को साइड बाय साइड रखोगे। बाकी In-Hand Feel में इसका भी डिफरेंस नोट हो जाता है। अब इस फोन के Haptics के बता दूं, लाइक ये मेरे लिए अनएक्सपेक्टेड था, मैंने नहीं सोचा था Haptics इतने इंप्रूव करे होंगे। लाइक जब मैं अलार्म सेट कर रहा था वहां पर मैंने देखा कि, कि यहाँ पर जब आप स्क्रॉल करोगे तो आपको ज्यादा तगड़े Haptics मिलेंगे और इसकी जो साउंड है स्पीकर से जो आती है वो ज्यादा लाउड आती है। और ये 14 प्रो मैक्स के कंपैरिजन में एक बहुत बड़ा major change लगा है मेरे को। बाकी टाइपिंग वगैरह में ऑलमोस्ट सिमिलर ही परफॉर्म कर रहे हैं, तो इतना फर्क है सिर्फ Haptics में। अब बात करते हैं दोनों के कैमरास की, जिसमें एप्पल ने बोला हमने बहुत बड़ा तीर मारा है। तो देखो 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर है दोनों में ही, बट इस बार जो सेंसर साइज है वो बड़ा कर दिया है क्योंकि यहाँ पर सेंसर ही अलग है। अब सेंसर साइज बड़ा होता है तो हमें दो अच्छी चीज देखने के लिए मिलती है, एक तो लो लाइटिंग परफॉर्मेंस बेटर हो जाती है, दूसरा डेप्थ ऑफ फील्ड अच्छा देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले वीडियो रिकॉर्ड करी, फोटोज पर बाद में चलेंगे। तो वीडियो के अंदर मेरे को ज्यादा फर्क नहीं लगा, बस ये है कि जहां पर पहले शेडोज को अच्छे से हाईलाइट नहीं करता था, थोड़ा बहुत वो बेटर करने लगा है। इसके अलावा भाई स्टेबलाइजेशन सेम है, एक्शन मोड के अंदर भी स्टेबलाइजेशन सेम है, दोनों सिमिलर ही परफॉर्म करते हैं, चाहे आप मेन कैमरे से लो या अल्ट्रा वाइड से लो। तो ये वाला पार्ट अब करते हैं साइड, अब चलते हैं सिनेमैटिक मोड पे। तो सिनेमैटिक मोड के अंदर एज डिटेक्शन अभी भी एप्पल ने इंप्रूव नहीं करा है, मेरे को ऑलमोस्ट सेम ही लगा है। एंड यहाँ पर एप्पल का जो एज डिटेक्शन था वो अभी तक सबसे वीक था वीडियो पोर्ट्रेट मोड के अंदर, बट जो इसकी स्किन टोन होती है वो अनबीटेबल होती है एंड्रॉइड फोन के कंपैरिजन में, जितना मैंने आज तक नोट करा है वो मैं आपके सामने बता रहा हूँ थोड़ा खुल के। अब इन सब चीजों को साइड करके अब चलते हैं फोटो पर। तो देखो पहले जब भी हम वन एक्स से फोटो क्लिक करते थे तो एक दूरी तक जाने के बाद सब्जेक्ट ब्लर होता था, तो अभी क्या है थोड़ा और पास जाके आप फोटो क्लिक कर सकते हो। दूसरा जो HDR है वो ज्यादा अच्छे तरीके से हिट करने लगा है। पहले क्या था जब भी आप फोटो क्लिक करते थे और बैकग्राउंड में सन आ गया या क्लाउड ज्यादा आ गया तो वाला पार्ट उड़ा देता था एप्पल, बट अभी क्या है वहां पर HDR अच्छे से हिट होता है, सेपरेशन बहुत अच्छा आता है क्लाउड और स्काई के बीच में। तो ये वाला पार्ट मेरे को डेफिनेटली बहुत ज्यादा इंप्रूव लगा है इस फोन के अंदर। बाकी भाई मैक्रो मोड जो था, मैक्रो मोड में अब आप और भी ज्यादा नजदीक जाकर फोटो क्लिक कर सकते हो। डेप्थ ऑफ फील्ड डेफिनेटली यहाँ पर बड़ी है। बाकी ह्यूमन सब्जेक्ट पे मेरे को इतना बड़ा चेंज नहीं लगा जितना कि प्राइस में डिफरेंस है। इतना ही डिफरेंस है कि एप्पल अगर 14 प्रो मैक्स के अंदर अपडेट देना चाहे तो कैमराज इसके भी उतने ही अच्छा परफॉर्म करेंगे, बट एप्पल को भाई 15 प्रो मैक्स बेचना है तो इस वजह से मेरे को नहीं लगता इसके अंदर वो वाली अपडेट मिलेगी और ना ही इसका HDR इंप्रूव होने वाला है। तो इस वजह से मेरे को लगता है एप्पल ने 15 प्रो मैक्स लॉन्च करा है। बाकी यहाँ पर फोटोज में दोनों सिमिलर परफॉर्म करते हैं, चाहे मेन फोटो हो चाहे पोर्ट्रेट फोटो हो। बाकी अब यहाँ पर लो लाइट पर चलें, जैसे कि बड़े सेंसर की एक एडवांटेज होती है लो लाइटिंग परफॉर्मेंस इंप्रूव होना, तो वो मेरे को इतना नहीं लगा। यहाँ पर आपके सामने फोटोज हैं, हल्का सा डिफरेंस है, 15 प्रो मैक्स हल्का सा ब्राइट है। अगर हल्की सी मैं ब्राइटनेस भी बढ़ाऊंगा ना 14 प्रो मैक्स की फोटो के अंदर तो वो सेम हो जाएगी, तो इतना बड़ा कोई फर्क नहीं है नाइट मोड के अंदर भी। इसके अलावा जो डिफरेंस आता है भाई iPhone 15 Pro Max में 1x के अंदर ना दो मोड एक्स्ट्रा मिलते हैं, एक तो 24 mm में फोटो कैप्चर कर सकते हो, एक 28 में, एक 35 mm में। तो ये एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है फोटोग्राफर्स के लिए। बाकी आपको 5x तो मिलता है, जिसकी हम आगे बात करेंगे। बट अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग ज्यादा करते हो ना भाई, आपको कलर ग्रेडिंग की सेंस है, तो यहाँ पर आपको प्रो रेज का भी ऑप्शन मिलता है जो कि 14 प्रो मैक्स में भी है। बट अभी ये 4K 60 FPS की सेटिंग के साथ आता है। हालांकि यहाँ पर अगर आप इसे वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो तो आपको एक्सटर्नल एसएसडी कनेक्ट करनी पड़ेगी, बट अच्छी बात यह कि Type-C मिल गया तो अब आप आसानी से उसे कनेक्ट भी कर सकते हो। और जैसे एप्पल ने अपने लॉन्च इवेंट में बोला था, हमने आईफोन 15 सीरीज के अंदर डेप्थ एंड फोकस कंट्रोल डाला है, जिससे आप नॉर्मल फोटो क्लिक करोगे तो उसे बाद में पोर्ट्रेट फोटो बना सकते हो। और भाई ये फीचर मेरे को काफी सही लगा, क्योंकि जब भी मैं बाहर ट्रैवल करता हूँ तो मेरे को बार बार एक नॉर्मल फोटो लेनी पड़ती है, एक पोर्ट्रेट फोटो लेनी पड़ती है। तो अब सिर्फ नॉर्मल फोटो लेकर मैं उसे बाद में पोर्ट्रेट फोटो बना सकता हूँ और यहाँ से फोकस भी एडजस्ट कर सकता हूँ। हालांकि डेप्थ और फोकस कंट्रोल अल्ट्रा वाइड में काम नहीं करता, इसके अलावा बाकी सारे ही कैमरास के साथ काम करता है। अब इसके अलावा भाई यहाँ पर इस फोन के अंदर 5x मिलता है 12 मेगापिक्सल का 120 mm वाला, जैसे कि हमें दर्शाया गया था कि बहुत तगड़ी तगड़ी फोटो लेगा, तो यहाँ पर अच्छी फोटो लेता भी है। 3x के कंपैरिजन में ज्यादा जूम करके फोटो क्लिक करता है। बट पर्सनली मैं अपनी ओपिनियन दूं तो यहाँ पर भाई मैंने 3x आज तक 14 प्रो मैक्स का कभी कभी यूज करा होगा, और इसके पीछे रीजन है क्योंकि जब भी मैं फोटो क्लिक करता हूँ 3x से तो मेरे को काफी पीछे जाना पड़ता है, तो मैं काफी आलसी भी हूँ और दूसरा मेरे को इतनी क्लोज फोटो पसंद है भी नहीं, तो यहाँ पर मैं 2x use करता हूँ। 2x दोनों ही फोन डिजिटली यूज करके फोटो क्लिक कर सकते हैं। बाकी अगर आप ये जानना चाहते हो कि दोनों में कितना फर्क है आखिर 3x और 5x में, तो अभी थोड़ा बुके बेटर हो गया और थोड़ा और सिनेमैटिक लगती है फोटो। इसके अलावा भाई अगर आप ये भी जानना चाहते हो कि दोनों कितना जूम कर सकते हैं, तो 14 प्रो मैक्स का 3x जा सकता है 15x जूम तक, और 15 प्रो मैक्स का 5x जा सकता है 25x तक। बाकी मेरे को तो यहाँ पर शार्पनेस अच्छी खासी ज्यादा लगी है। अब मैं इसे कंपेयर जरूर करूंगा S23 ultra से, देखते हैं कौन चांद तारों की फोटो अच्छी क्लिक कर सकता है। बाकी अल्ट्रा वाइड अभी भी सेम मिलता है, बट एप्पल ने बोला है कि हमने इसके अंदर एंटी ग्लेयर कोटिंग करी है, मतलब रिफ्लेक्शंस कम आएंगी अभी। तो मेरे को सच बताऊं ना, सिर्फ HDR के अलावा कोई भी डिफरेंस नहीं लगा ultra wide angle camera sensor में। यहाँ पर कलर्स वगैरह सब सेम है और फ्लेयर्स अभी भी बराबर ही देखने के लिए मिलते हैं। तो इस चीज में तो मेरे को लगता है एप्पल चूना लगा गया। बाकी एप्पल ने एक फीचर और डाला है जो कि अभी के लिए तो नहीं है लेकिन फ्यूचर के लिए है। जैसे कि आपको पता है एप्पल ने अपने विजन प्रो मैक्स ग्लासेस लॉन्च करे थे, तो ये भाई थ्री डी वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। आप इसकी थ्री डी वीडियो रिकॉर्ड करिए उसके अंदर देख सकते हो, और ये दो कैमरा का यूज लेता है, एक मेन कैमरा और दूसरा अल्ट्रा वाइड। बट अगर आप वो वाली सेम वीडियो आईफोन में देखोगे तो आपको नॉर्मल ही लगेगी, उसके लिए आपको 4 लाख रुपए अलग से खर्च करने पड़ेंगे एप्पल के विजन प्रो ग्लासेस पर। और कमाल की बात तो ये है कि भाई एप्पल के ये वाले ग्लासेस अभी सेल पर भी नहीं है, तो बात शुरू होते ही खत्म कर दिया एप्पल ने।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
और प्रो मैक्स की ये फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी, अभी बैकग्राउंड में देखो ना भाई, जो HDR है वो काफी अच्छे से हिट हो रहा है। मेरे को भाई 14 प्रो मैक्स से बेहतर लग रहा है 15 प्रो मैक्स की वीडियो क्वालिटी। और दूसरा डिफरेंस यहाँ पर जितना मेरे को विजिबल है, थोड़ा सा लाइट कंट्रोल इन्होंने बेहतर कर दिया है। जैसे कि मैं अभी डायरेक्ट सनलाइट के अंदर हूँ तो यहाँ पर हल्का सा डिफरेंस है, but not a major difference. तो इतना ही मेरे को फ़र्क लगा, बाकी आप बताना आपको कुछ फ़र्क लगे तो। तो वीडियो के अंदर उतना ही चेंज है जितना बैक में था, हल्का सा कलर इन्होंने बेटर कर दिया और थोड़ा सा HDR बेटर हिट होता है, बट इतना बड़ा चेंज नहीं जितना कि प्राइस में डिफरेंस है। और फोटो के अंदर भी सेम है। यहाँ पर डेफिनेटली भाई HDR अच्छे से हिट होता है, जैसे कि बैकग्राउंड में सन आता था उसके आसपास से पहले ब्लोन आउट हो जाता था ना, अभी वो काफ़ी अच्छे से मैनेज कर लेता है iPhone15 Pro Max. तो यहाँ पर यही डिफरेंस है। इसके अलावा भाई लाइट कंट्रोल, कलर्स मेरे को ऑलमोस्ट सेम ही देखने के लिए मिले।
बस कहीं कहीं हल्का सा टी शर्ट का कलर थोड़ा और नेचुरल हो गया। बाकी पोर्ट्रेट मोड के अंदर एज डिटेक्शन दोनों का सेम ही है। अब इस साल के नेक्स्ट बड़े चेंज की बात कर लेते हैं। भाई जो प्रो सीरीज है ना, उसके अंदर इन्होंने नाम ही चेंज कर दिया प्रोसेसर का। इसमें A17 Pro processor और iPhone 14 Pro Max में था A16 Bionic processor जो कि 4 nm पर बिल्ड था। बट एप्पल ने कहा हम इसे और नेक्स्ट लेवल ले जाएंगे। तो अभी जो प्रोसेसर है ये है 3 nm पर बिल्ड और ये एप्पल का सबसे कम फिनफिट प्रोसेसर पर बना हुआ प्रोसेसर है। हालांकि दोनों ही जो प्रोसेसर है उसके अंदर आपको सिक्स कोर मिलती है सीपीयू की, बट जीपीयू कोर में एक कोर बढ़ाई गई है। पहले आपको पांच कोर मिलती थी, अभी छह कोर कर दिया A17 Pro processor के अंदर। बाकी इन्होंने न्यूरल इंजन भी इंप्रूव करा है जिससे एआई कैपेबिलिटीज इस फोन की और भी बढ़ गई हैं। और अब अगर आपको जानना है कि भाई रैम कितनी है, तो पहले मिलती थी छह जीबी की, अभी इन्होंने दो जीबी एक्स्ट्रा कर दिया, मतलब आठ जीबी की रैम मिलती है आपको 15 प्रो मैक्स के अंदर। और दोनों के अंदर ही L P D D R five RAM दी गई है। इसके अलावा भाई हमने यहाँ पर कुछ टेस्ट रन कराए हैं। सिंगल कोर और मल्टी कोर में भाई iPhone 15 pro max better perform करता हुआ दिखा है। और यहाँ पर हमने एन टू टू भी दो बार रन कराया बैक टू बैक। हम जब भी कोई टेस्ट रन कराते हैं सबसे पहले बता दूं बैकग्राउंड में से ऐप रिमूव करते हैं, फुल ब्राइटनेस करते हैं अच्छे से टेस्ट को देखने के लिए, और एसी और पंखा भी बंद कर देते हैं कमरे का, उससे हीटिंग का भी पता लगता है। अभी काफी मेरे को ट्वीट वगैरह देखने के लिए मिले, काफी लोगों का 15 प्रो मैक्स और 15 प्रो हीट हो रहा है, और मेरे नॉन पर्सन ही है वो लोग, तो भाई झूठ तो बोलेंगे नहीं, बट मैंने जितना इसे टेस्ट करा है यहाँ पर back to back test run कराने के बाद दो लाख के आसपास स्कोर ज्यादा देखने के लिए मिला 15 प्रो मैक्स का। और दोनों का टेम्परेचर भाई ऑलमोस्ट सिमिलर ही था, मैक्स 44 45 डिग्री टेम्परेचर गया है दोनों का। तो यहाँ पर मैं ये नहीं कहूंगा कि टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, क्योंकि एंड्रॉइड फोन में मैंने 52 डिग्री सेल्सियस तक आराम से नोट करा है। तो हो सकता है भाई उन लोगों की यूनिट में कुछ प्रॉब्लम हो, तो मैं ये कहूंगा कि या तो अपडेट का वेट करो, वरना भाई सर्विस सेंटर पर दिखा लो, क्योंकि ओवर हीट हो रहे हैं आप लोगों के फोन। बाकी मेरी यूनिट के अंदर ऐसा कोई भी इशू नहीं है और यहाँ पर स्कोर में भी अच्छा खासा डिफरेंस मिला है। अब इसके अलावा जीपीयू टेस्ट भी हम रन कराते हैं ये जानने के लिए कि फ्रेम्स कितने स्टेबल करेंगे अगर आप हार्डकोर गेमिंग करते हो। और यहाँ पर जीपीयू में जो एक कोर बढ़ाई है उसका साफ डिफरेंस देखने के लिए मिला। जो स्कोर है 15 प्रो मैक्स का वो 2000 ज्यादा देखने के लिए मिला और ये अच्छा खासा डिफरेंस था जीपीयू स्कोर के बीच में। अब यहाँ पर ये हो गई भाई स्कोर्स की बात, अब इन्हें साइड करके प्रैक्टिकल बात करते हैं। तो हमने गेमिंग करी है भाई, पहले तो ये बता दूं कि आईफोन के अंदर किसी में भी खेल लो, ए फिफ्टीन में खेल लो, A17 में खेल लो या A17 में खेल लो, आपको ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी इनकी पावर काफी अच्छी है गेमिंग के लिए। मतलब जितने भी गेमर्स हैं ना वो लगभग आईफोन में ही गेमिंग करते हैं, भले ही वो किसी चीज को भी प्रमोट करें। तो हमने जितना भी देखा भाई गेमिंग परफॉर्मेंस में मेरे को इतना बड़ा डिफरेंस नहीं लगा, क्योंकि दोनों काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। बट एक चीज है, लाइक 15 प्रो मैक्स जो है वो थोड़ा सा कम हीट होता देखा मैंने बीजीएमआई गेम प्ले में। तीन मैच खेले थे टीडीएम के, उसके बाद भी भाई हल्का सा ही वो हुआ, बट जो 14 प्रो मैक्स है ये उबल जाता था, तो मेरे को ये डिफरेंस तो फील हुआ है। अब ऐसे इस वजह से भी हो सकता है क्योंकि टाइटेनियम है, टाइटेनियम में जल्दी गर्म होता है तो जल्दी ठंडा भी हो जाता है। और आपको पता होगा बाइक में जो महंगे महंगे एग्जॉस्ट या कार में महंगे महंगे एग्जॉस्ट होते हैं या स्पेसशिप में यूज होती है टाइटेनियम, वो इसी वजह से होता है। और ये चीज हमने प्रैक्टिकली फेस भी करी थी जब हम दोनों फोन से बाहर फोटोज क्लिक कर रहे थे, तो ये फ्रेम से बहुत जल्दी ठंडा हो गया था गर्म होते ही, बट ये स्क्रीन से और बैक से हल्का सा गर्म फील हो रहा था। और वहीं पर 14 प्रो मैक्स साइड फ्रेम से भी तगड़ा गर्म फील हो रहा था। तो ये भाई टाइटेनियम का ये भी एक यूज है। बाकी यहाँ पर एप्पल ने इस बार इंट्रोड्यूस करा कि हमने रे ट्रेसिंग डाली है, वो भी हार्डवेयर बेस्ड, जैसे कि पी एस के अंदर देखने के लिए मिलती है हमें। तो वो चीज पहले स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 के साथ लाया था और S23 ultra और ROG जैसे फोनों ने बोला था कि आप हमारे फोन के अंदर उन्हें एक्सपीरियंस भी कर सकते हो, तो उन्होंने बोला बट भाई गेम ही अवेलेबल नहीं है। तो इसके अंदर भी अभी तक कोई ऐसा गेम है नहीं जिसके अंदर हम रे ट्रेसिंग को एक्सपीरियंस कर पाए। बाकी अगर आपको पता है कोई ऐसा गेम तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। बट ऑल ओवर मैं इतना कह सकता हूँ कि अगर आप दोनों के अंदर गेमिंग करते हो तो आपको कोई डिफरेंस फील नहीं होगा। बस यही है कि ये वाला फोन ना 15 प्रो मैक्स थोड़ा कम हीट होता है और इसकी लॉन्ग टाइम में कंसिस्टेंसी थोड़ी सी इंप्रूव करी है। और हाँ, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट भाई, जब आप गेम खेलते हो या कोई हैवी टास्क करते हो तो 14 प्रो मैक्स जल्दी ब्राइटनेस कम कर लेता है, लेकिन इसके अंदर थोड़ा लेट ब्राइटनेस कम होती है और ये एप्पल की परंपरा है। पुराना फोन जल्दी करने लग जाता है, नया फोन लेट करता है, तो ये चलता आ रहा है भाई इतिहास एप्पल का। इसके अलावा इस साल का जो सबसे बड़ा चेंज है टाइप सी, जो कि एंड्रॉइड सदियों से देता हुआ आ रहा है, बट एप्पल ने फाइनली इसे अडॉप्ट कर लिया और ये बहुत बड़ी हाईलाइट बना हुआ है। अब इसके अंदर यूएसबी 3.0 है, बिल्कुल लेटेस्ट जनरेशन वाला। एप्पल ने यहाँ पर प्रो और नॉन प्रो के अंदर एक डिफरेंस रखा है। लाइक नॉन प्रो के अंदर आपको यूएसबी 2.0 पोर्ट मिलता है, इसके अंदर 3.0 है। तो एप्पल भाई पैसे के हिसाब से चीजें डाला है। इसके अंदर डेटा ट्रांसफर स्पीड अच्छी मिलती है, उसके अंदर भाई कमजोर मिलती है, जिसकी वजह से इसमें आप एसएसडी लगाओगे ना तो आपको मस्त ट्रांसफर स्पीड मिलने वाली है। बाकी इसके बेनिफिट और बता देता हूं, आपके पास अगर एंड्रॉइड फोन है तो आप इससे उसे चार्ज कर सकते हैं या उससे इसे चार्ज कर सकते हो, वो आप अपने एंड्रॉइड फोन के अंदर इजीली सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर अगर आपके पास कोई लाइटनिंग पोर्ट वाला आईफोन है तो भाई आप उसको चार्ज कर सकते हो इससे, लेकिन उससे इसमें चार्जिंग नहीं ले सकते। लेकिन अगर आपके पास दो टाइप सी पोर्ट वाले आईफोन है तो जिसके अंदर बैटरी कम होगी वो ऑटोमेटिकली चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा ज्यादा वाले से। इसके अलावा भाई टाइप सी की और एडवांटेज है, आप इससे एक्सटर्नल Display कनेक्ट कर सकते हो, अपने फोन का सारा माल मसाला उसमें देख सकते हो, और भाई अपने कीबोर्ड को भी इससे कनेक्ट किया जा सकता है। अब ऐसे नहीं है सिर्फ प्रो सीरीज के अंदर, नॉन प्रो के अंदर भी आप 15 लाइन जितने भी टाइप सी वाले आईफोन्स हैं उनके अंदर किया जा सकता है सारे काम। मैं लास्ट वाली वीडियो के अंदर बताना भूल गया था। अब इसके अलावा जो दोनों फोन में एक और डिफरेंस आता है वो है भाई दोनों के बीच में 99 mAh बैटरी का डिफरेंस है, मतलब 99 mAh बैटरी बढ़ा दी गई अभी कैपेसिटी में। और यहाँ पर बैटरी बैकअप का बताऊं, मिक्स से रिजल्ट है, मेरे को तो अभी तक बैटरी बैकअप थोड़ा सा इंप्रूव ही लग रहा है। अब इसके पीछे दो रीजन हो सकते हैं, एक तो मेरा इसके अंदर अभी ज्यादा सामान है नहीं, मैं एक बार अपना पूरा डेटा डालूंगा उसके बाद आपको बैटरी बैकअप के बारे में ज्यादा अच्छा से बता पाऊंगा, क्योंकि काफी रिजल्ट आ रहे हैं कि भाई 14 प्रो मैक्स के कंपेरिजन में 15 प्रो मैक्स का बैटरी बैकअप कम है, तो उसके बारे में थोड़ा अच्छे से बात करेंगे अपने रिव्यू के अंदर, उसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। तो फाइनली ओपिनियन टाइम, तो यहाँ पर मैं बिल्कुल क्लियरली बोलने वाला हूँ, अगर आप 14 प्रो या प्रो मैक्स यूज कर रहे हो तो 15 प्रो या प्रो मैक्स बाय करने की जरूरत नहीं है। देखो यहाँ पर इतना बड़ा कोई चेंज नहीं है, बस हल्का सा In-Hand Feel में टाइटेनियम डाल दिया है और भाई टाइप सी मिलता है, बाकी चीजों में ना के बराबर ही चेंज है, जैसे कि आपके भाई ने पूरी वीडियो के अंदर आपको एक्सप्लेन कराई है। तो यहाँ पर खुलकर बोला जा सकता है कि 15 प्रो प्रो मैक्स भाई ज्यादा पैसे लेकर कम माल दे रहे हैं, लेकिन अगर आप मुझसे पूछो कि 15 लाइनअप का बेस्ट फोन कौन सा है तो मैं कहूंगा 15 ले लो या 15 प्लस ले लो, बस उसके अंदर एक ही चीज की डिसएडवांटेज है, वो हाई रिफ्रेश रेट की। अदरवाइज भाई एप्पल की तरफ से इस साल के सबसे वैल्यू फॉर मनी फोन है वो। तो यही था आज की इस वीडियो के अंदर। अगर आपको मेरी ओपिनियन अच्छी लगे तो भाई चैनल सब्सक्राइब किए बगैर मत जाना, और आप अपने थॉट जरूर शेयर करना हमारी वीडियो के बारे में और इन दोनों फोनों के बारे में। सो दैट्स इट गाइस, आज की वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था। तो मिलते जल्द कूल और एक्साइटिंग वीडियो में, तो जब तक के लिए जो मन में आ गया वो करें। Do what your heart will, stay tuned with the HFV Unbox guys, bye.